Hello everyone, welcome to study for civil services. मैं हूं भरत सैनी और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BS6 भारत के नए ईंधन के बारे में और बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने 1 अप्रैल 2020 से पहले पहले बी एस फोर प्रकार के वाहनों की बिक्री पर रोक लगा दी है। हमें ये कह दिया गया है स्ट्रिक्टली कि आपको 1 अप्रैल 2020 के बाद बी एस फोर के वाहनों को नहीं बेचना है। तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि क्यों ऐसा किया गया है। देखिए, भारत के बहुत से शहरों में वायु प्रदूषण बेहद ही खतरनाक स्तर पर पहुंच चुका है और ऐसे में गाड़ियों से होने वाले प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए हमने BS6 जैसे ईंधन और BS6 वाहनों को लॉन्च किया है। वाहनों की संख्या काफ़ी अधिक होने के कारण राजधानी दिल्ली में वायु प्रदूषण का स्तर देश में सबसे अधिक है। दिल्ली में वाहनों की संख्या तकरीबन 1 करोड़ से भी अधिक है, जिनमें से 60% तो डीजल वाहन ही है। ऐसे में दिल्ली में प्रदूषण की समस्या गंभीर होती जा रही है। इसको ध्यान में रखते हुए सरकार ने क्लीन फ्यूल कहलाने वाले BS6 मानकों के वाहनों को और BS6 फ्यूल को 2020 से पूरे देश में लागू करने की योजना बनाई है और इसी क्रम में दिल्ली में 1 अप्रैल 2018 से BS6 फ्यूल मिलना शुरू हो गया है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे BS6 फ्यूल और BS6 वाहनों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। बट बिफोर वी बिगिन मैं आपको बता दूं कि हमारे कुछ पेड ग्रुप आते हैं जहां पे आप पर्सनल गाइडेंस ले सकते हैं। वहां पे आपको सभी वीडियोज़ के पीडीएफ मिलेंगे, वॉइस मैसेज मिलेंगे एंड स्पेशल पीडीएफ मिलेंगे। So for more information you can contact here. तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं कि रियलिटी में भारत स्टेज एमिशन या फिर भारतीय उत्सर्जन मानक है क्या, क्योंकि जब तक हमें बी एस के बारे में नहीं समझ में आएगा तब तक अगर हम 2, 3, 4 और BS6 तक की बात करेंगे तो कुछ क्लियर नहीं हो पाएगा। तो बात करते हैं बी एस के बारे में। बी एस मानक जो है वो यूरोपीय नियमों पे आधारित है और ये ये बताता है कि आपका जो प्रदूषक है, अर्थात आपने जो वाहन लिया है उसकी कितनी अधिकतम सीमा होनी चाहिए जो एक वाहन उत्सर्जन कर सकता है, अर्थात कितनी एक लिमिट होनी चाहिए जहां तक आपका वाहन किसी भी प्रकार का प्रदूषण कर सकता है। तो प्रदूषण करने वाले जो कारक हैं उनमें कौन-कौन से एलिमेंट्स आते हैं, CO2, नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर और निलंबित कण पदार्थ। इनके बारे में हम आगे की स्लाइड्स में बात करेंगे। अब बात करते हैं कि अगर आपका वाहन यूरोप में है और वह इस प्रकार की सीमा से आगे निकल जाता है, प्रदूषण उससे ज़्यादा कर देता है, तो वह यूरोप में नहीं बेचा जा सकता। तो इन्हीं प्रकार के यूरोपीय नियमों को भारत में अब अपनाया जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली कह दिया है कि 1 अप्रैल 2020 के बाद आप बी एस फोर के प्रकार के वाहन नहीं बेच पाएंगे। अब ये बात करेंगे कि बी एस को भारत में कब लागू किया गया। केंद्र सरकार ने वर्ष 2000 में इसको शुरू किया था और उसके बाद 2005 से लेकर 6 के आसपास बी एस टू और बी एस थ्री के मानकों को लॉन्च किया गया और बी एस थ्री के जो मानक थे उनको वर्ष 2010 में लागू किया गया। ये हमने बात की कि कौन सा मानक कब लागू किया गया। अब बात करते हैं जो ये बी एस है, ये जो मानक है, ये जब मानदंड जो लागू किए जाते हैं ये कौन सा बोर्ड करता है और किस प्रकार के मंत्रालय के अंतर्गत आता है। जो बोर्ड इन मानकों को लागू करता है वो है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड और ये पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अब बात करते हैं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड क्या है। तो चलिए देखते हैं कि अब सीपीसीबी क्या है। CPCB it means central pollution control board, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। इसका गठन एक संवैधानिक संगठन के रूप में किया गया था और जल अधिनियम 1974 के अंतर्गत सितंबर 1974 में किया गया था। उसके बाद केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को जो शक्तियां मिली वो किसके तहत मिली? वायु अधिनियम 1981 के तहत। तो ये हमने बात की कि किस प्रकार इसका गठन हुआ और कब इसको शक्तियां व इसको कार्य सौंपे गए। इसका काम क्या है? ये राज्यों के विभिन्न क्षेत्रों में कुओं और जो नदियां हैं उनकी स्वच्छता को सुधारता है तथा देश में वायु प्रदूषण के निराकरण अथवा नियंत्रण निवारण के लिए वायु गुणवत्ता में सुधार लाना इसका काम है। तो ये हमने बात की कि इसका गठन किस प्रकार हुआ और इसका काम क्या है। काम है कि जल प्रदूषण और वायु प्रदूषण को रोकना। और गठन कब हुआ? 1974 में। शक्तियां कब मिली? 1981 में। तो ये हमने बात की केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के बारे में। अब वापस हम आते हैं हमारे बी एस सिक्स पे और जानते हैं किस प्रकार बी एस टू से लेके आज हम बी एस सिक्स तक जा रहे हैं। शुरुआत में भारत ने बी एस टू से शुरुआत की और अब हम B S three, B S four से होते हुए बी एस फाइव को छोड़ के सीधा बी एस सिक्स पे मूव करेंगे। वो क्यों, वो हम आगे बात करेंगे। अब देखिए पिछले कुछ वर्षों में जो वाहन प्रदूषण है वो घट रहा है। क्यों? क्योंकि हम बी एस थ्री से लेके बी एस सिक्स तक बढ़ चुके हैं। कारण ये है कि जैसे जैसे हम बी एस की नंबर सीरीज में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे वाहनों से होने वाला प्रदूषण कम होगा। अतः अब हम ये कह सकते हैं कि पिछले कुछ वर्षों में जैसे जैसे हमने B S three, B S four और बी एस सिक्स को एक्वायर किया है वैसे वैसे हमारा जो प्रदूषण है वो घटता जा रहा है। अब सरकार ने ये तय किया है कि बी एस फोर के बाद हम डायरेक्टली बी एस सिक्स पे जाएंगे, क्योंकि जो वर्तमान में जो हमारा एनवायरनमेंट की कंडीशन है वो कुछ इस प्रकार की स्थितियों में आ गई है कि हमें बहुत ही क्विक स्टेप लेने होंगे। और क्विक स्टेप में सरकार ने सबसे पहले बी एस फोर से बी एस फाइव न जाके बी एस सिक्स जाने का निर्णय लिया है। सरकार को पहले बी एस सिक्स दो हज़ार चौबीस तक लागू करना था, परंतु सरकार ने यह डिसीजन लिया है कि हम एक अप्रैल 2020 के बाद बी एस सिक्स पे ही मूव करेंगे। तो ये हमने बात कर ली कि अब हम बी एस फाइव को छोड़ के बी एस सिक्स पे जा रहे हैं। अब इससे होगा क्या, गाड़ियों के जो इंजन की क्वालिटी है वो बेहतर होगी और प्रदूषण भी कम होगा।
ये सब हमने बात की। अब बात करते हैं कि बी एस फोर के मुकाबले अगर हम बी एस सिक्स का डीजल इंजन यूज़ करते हैं तो उससे जो खतरनाक पदार्थ जो प्रदूषण फैला रहे थे वो अप्रोक्सीमेटली 70 से 75% कम हो जाएंगे। तो ये हमने अब डीजल इंजन और बी एस फोर और बी एस सिक्स का कंपेरिजन भी कर लिया। बी एस सिक्स के यूज के साथ ही भारत अब उन प्रकार के देशों में शामिल हो गया है जो एशिया प्रशांत देश हैं और बी एस सिक्स का यूज करते हैं, और वो चुनिंदा देश हैं जापान, दक्षिण Korea, Hong Kong, Australia, New Zealand, Philippines और चीन। अब इन देशों में भारत की भी गिनती होगी। अब चीन की बात करते हैं। चीन ने बी एस सिक्स का यूज करना तो शुरू किया है, परंतु भारी भरकम वाहनों में ही, वह हल्के वाहनों या छोटे वाहनों में इसका यूज नहीं कर रहा है, क्योंकि भारी भरकम वाहन जो प्रदूषण फैलाते हैं उसकी मात्रा ज़्यादा होती है। इसलिए चीन ये चाहता है कि बी एस सिक्स का जो ईंधन है उसका मैक्सिमम यूज भारी भरकम वाहनों में किया जाए। परंतु यहाँ पे एक छोटा सा सेटबैक भारत के लिए है कि अधिकतर विश्व के देश बी एस सिक्स का या फिर मानक छः के स्तर का अनुपालन कर रहे हैं, परंतु आज भी भारत में बी एस थ्री के वाहनों का प्रयोग हो रहा है। तो अब हमें जल्द से जल्द इसको इम्प्रूव करने की रिक्वायरमेंट है और जल्द से जल्द हमें इसको बढ़ाना होगा और बी एस सिक्स तक हमको मूव करना होगा। अब एक टाइमलाइन के बारे में बात करते हैं जो सरकार ने प्लान किया है कि किस प्रकार से हम बी एस सिक्स के ईंधन का हमारे देश में यूज़ करेंगे और बी एस सिक्स प्रकार के वाहनों को हम हमारे देश में यूज़ करेंगे। सबसे पहले 1 अप्रैल 2018 से दिल्ली में बी एस सिक्स प्रकार का ईंधन मिलना शुरू हो गया था। अब सरकार का ये प्लान है कि नेक्स्ट ईयर अर्थात 2019 में, अभी की बात है, 1 अप्रैल 2019 तक हम 13 बड़े शहरों में ये बी एस सिक्स का ईंधन उपलब्ध करवा देंगे। उसके बाद नेक्स्ट ईयर 1 अप्रैल 2020 तक पूरे देश में बी एस सिक्स का जो ईंधन है वो उपलब्ध करवा दिया जाएगा और 1 अप्रैल 2020 के बाद जो भी वाहन भारत में लॉन्च किया जाएगा वो बी एस सिक्स प्रकार का ही होगा। तो ये है सरकार का प्लान, एक टाइमिंग जो सरकार ने सोच रखी है। अब बात करते हैं कि सरकार के सामने जब बी एस सिक्स को लॉन्च किया जाएगा तो किस प्रकार की चुनौतियां वहां होगी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि ये पहले ये प्लान था कि जो बी एस फाइव है वो 1 अप्रैल 2020 को लॉन्च किया जाएगा और जो बी एस सिक्स है वो 2024 से हमारे देश में लागू किया जाएगा। परंतु पर्यावरण की परिस्थिति को देखते हुए, एनवायरमेंटल कंडीशंस को समझते हुए हमने ये डिसीजन 4 साल पहले ही ले लिया और बी एस फाइव को हम अब एस्केप कर रहे हैं और सीधा बी एस सिक्स पे मूव कर रहे हैं। इससे होगा क्या, जो डीजल के वाहन है वो अप्रोक्सीमेटली सत्तर हज़ार से लेके डेढ़ लाख रुपए तक महंगे हो जाएंगे। तो ये भी सरकार को सोचना होगा कि हम इसको कैसे काउंटर करें।
अब बात करते हैं सरकार के कुछ लक्ष्यों के बारे में, कुछ टारगेट्स जो सरकार ने रखे हैं और उनको प्राप्त करना चाहती है। जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड का जो उत्सर्जन है उसको हम कम करना चाहते हैं, तेल के आयात को 10% तक हम कम करना चाहते हैं और जो BS6 के जो इंजन है उनकी शुरुआत हम 2020 तक पूरे देश में करना चाहते हैं। तो इस प्रकार के अगर टारगेट्स को सरकार अचीव करना चाहती है तो उसका की पॉइंट वो है टेक्नोलॉजी। हमें सबसे पहले टेक्नोलॉजी को डेवलप करना होगा और मोस्ट प्रोबेबली हम 2020 तक टेक्नोलॉजी डेवलप कर भी लेंगे। तो हमारे लिए टेक्नोलॉजी एक मुद्दा नहीं होगा, मुद्दा ये होगा कि आपके पास जो टाइम है वो कम है और जो मार्केट है वो बड़ा है। तो इतने कम टाइम में आपको पूरे मार्केट को कवर करके BS6 प्रकार के वाहनों को उपलब्ध करवाना है, तो ये भी सरकार के सामने एक चुनौती होगी। तो ये हमने जो हमारे पास चैलेंजेज हैं उनके बारे में डिस्कस किया। अब बात करते हैं अगर BS6 को हम लागू कर देते हैं तो हमारे को किस प्रकार के लाभ यहाँ से मिलेंगे। सबसे बड़ा फ़ायदा तो हमें यही होगा कि जो सांस लेने के लिए हमें हवा मिलेगी वो स्वच्छ मिलेगी। ये हम कह सकते हैं कि कुछ हद तक सही मिलेगी, क्योंकि प्रदूषण में सिर्फ वाहनों का ही योगदान नहीं होता, इंडस्ट्रीज़ का भी होता है। तो जब हमें हवा साफ मिलेगी तो देश का स्वास्थ्य भी सही रहेगा। अब बात करते हैं कि जो हवा में प्रदूषक तत्व होते हैं, प्रदूषण के द्वारा जो फैलाए जाते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। उनमें से मोस्टली चार प्रकार के होते हैं। पहला carbon monoxide CO, hydrocarbon HC और नाइट्रोजन ऑक्साइड NO, फिर पार्टिकुलेट मैटर। अब पार्टिकुलेट मैटर को आपको समझना होगा कि इन तीन को तो आप नॉर्मली आप समझ सकते हैं। पार्टिकुलेट मैटर क्या होता है? जो ठोस और द्रव का इस प्रकार का संगठन होता है जो आप नेक्ड आई से नहीं देख सकते। बहुत ही छोटे और सूक्ष्म कण होते हैं, इनका जो डायामीटर होता है वो भी माइक्रोन्स में होता है। और जब आप कभी भी प्रदूषण बढ़ने का जब आप कोई न्यूज़ पढ़ेंगे तो उस वक्त आपको PM ten या फिर पी एम टू पॉइंट फाइव की बात ही आप देखेंगे। इसका मतलब ये होता है टेन इट मीन्स जो कण हैं, पार्टिकुलर जो मैटर हैं, उनका जो डायामीटर है वो टेन माइक्रोन के आसपास है, और जो टू पॉइंट फाइव है उसका मतलब है कि आपका जो पार्टिकुलेट मैटर है उसका डायामीटर टू पॉइंट फाइव माइक्रोन के आसपास है। और ये स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। और जो हमने कई बार देखा है दिल्ली में जो स्मोक की कंडीशन बन जाती है वो पार्टिकुलेट मैटर का भी वहाँ पे बहुत बड़ा योगदान होता है। ये इनविजिबल होते हैं परंतु स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं। तो ये हमने देख लिया कि किस प्रकार के प्रदूषक तत्व हवा में पाए जाते हैं। अब ये देखते हैं कि पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन कौन-कौन सा किस प्रकार के प्रदूषक तत्वों को फैलाता है। पेट्रोल इंजन जो होता है वो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन इन दोनों को ज़्यादा फैलाता है, और जो डीजल इंजन है वो नाइट्रोजन ऑक्साइड और पार्टिकुलेट मैटर को ज़्यादा फैलाता है। तो ये अब देख लिया कि कौन सा इंजन किस प्रकार के प्रदूषण को फैलाता है। अब ये देखते हैं कि जब हम बी एस फोर से BS6 पे मूव कर जाएंगे तो ये तो हमें पता है कि हम बहुत से जो प्रदूषण को है कम करके कर देंगे, परंतु जो सल्फर का जो स्तर है वो कितना कम होगा? सल्फर का स्तर अप्रोक्सीमेटली पाँच गुना कम हो जाएगा और जो सल्फर का जो उत्सर्जन है उसमें 80 प्रतिशत तक की कमी आएगी। इसीलिए हमने BS6 को स्वच्छ ईंधन कहा है और ये नए भारत का नया ईंधन है। तो अब देखते हैं कि ये जब इस BS6 हम हमारे वाहनों में यूज करेंगे तो हम हमारे वाहनों से जो होने वाले प्रदूषण को भी कम करेंगे और हमारे वातावरण को साफ बना सकेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। BS6 के बारे में हमने 360 डिग्री व्यू में सब कुछ एनालाइज कर लिया है, कोई भी पॉइंट यहाँ पे हमने छोड़ा नहीं है, मोस्ट प्रोबेबली सभी कवर किया है। एग्जाम में आप आराम से BS6 के बारे में अब लिख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को क्रैक कर सकते हैं। So please like, share and subscribe our channel. Thank you very much for watching our video. Bye.